परिचाए प्रदीप इस इमारत को देखो हाँ यह सिलाके की सबसे हुची इमारत है इमारत के उपर उस जंडे को देखो हाँ यह बहुत सुन्दर दिख रहा है क्या तुम जानते हो कि हम इस इमारत की उचाई और जंडे की उचाई आसानी से ग्याद कर सकते हैं नहीं, सच में हाँ, हम उचाई और दूरी मापने के लिए त्रीकोंड मिधी अनुपात का प्रयोग करते हैं आओ, मैं तुम्हें विस्तार से बताता हूँ उद्देशे इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे द्रिष्टी रेखा को समझना उन्नयन कोण को समझना अवनमन कोण को समझना उचाई और दूरी से सम्बंधित उधारणों को हल करना उन्नयन कोण कई बार हमें मेनारों, पेडों, इमारतों की उचाई और लाइट हाउस से जलपूत की दूरी, नदी की चौड़ाई इत्यादी, ग्याद करने की अविशक्ता होती है हम उन्हें पून शुद्धता से नहीं माप सकते लेकिन हम त्री कूण मिथिये अनुपातों की सहयता से उन्हें ग्याद कर सकते हैं उन्नयन का अर्थ होता है उठना या उपर जाना उन्नयन कूण, चैतिज इस्तर और चैतिज इस्तर से उपर इस्थित, वस्तू की दृष्टी रेखा के बीच का कूण होता है आईए इसे समझने के लिए एक उधारन दें इस चित्र में एक प्रेक्षक इमारत की छट पर खड़ा है और चैतिज रेखा पर एक चिडिया को सीधे देख रहा है प्रेक्षक को हवाई जहाज जो की एक त्रियक रेखा में है उसे देखने के लिए अपनी आखें उठानी होंगी इस रेखा को द्रिश्टी रेखा भी कहते हैं इन दोनों रेखाओं के बीच बनने वाले कौण को उन्नयन कौण कहते हैं अताहा उन्नयन कौण चैतिज रेखा और चैतिज रेखा से उपरिस्थित किसी वस्तु को प्रिक्षक की आँखों से मिलाने वाली रेखा के बीच का कौन होता है। अवनमन कोण अवैसी स्तिती की कलपना कीँजे जिस में लड़का किनारे पर ॠठडा हो और नीचे नाव को देख रहा हो। यहां द्रिष्टी रेखा क्षेतिज स्तर से नीचे है अता द्रिष्टी रेखा और क्षेतिज स्तर के बीच बनी रेखा को अवनमन कोण कहते हैं अता किसी बिंदू से ख्षयते जिस्तर से नीचे स्थित किसी वस्तू का अवनमन कोण द्रिश्टी रेखा और ख्षयते जिस्तर के बीच बनाया कोण है उधारण 1 आये अवनमन कोण और उन्नयन कोण को अच्छी तरह समझने के लिए कुछ उधारण हल करें एक खंबे के आधार से 18 फीट दूर एक बिंदू से उसके शिर्ष का उन्नयन कोण 48 डिग्री है तो खंबे की उचाई ज्यात कीजिए आये पहले स्थिति की कल्पना करें मान लिजिए कि खंबे की उचाई X है त्रिभुज A, B, C से 10, 48 डिग्री परावर है X बटे 18K ये इंगित करता है कि X बरावर 18 गुणे 10, 48 डिग्री X बरावर 18 गुणे 1.11061 X बरावर 19.991 दू X बरावर 20 आता खंबे की उचाई करीब 20 फिट है उधारण 2 एक 1.5 मीटर लंबा प्रेक्षक एक चिमनी से 28.5 मीटर दूर है उसके नेतर से चिमनी के शीर्ष का उन्नेयन कोन 45 डिग्री है तो बताईए कि चिमनी की उचाई क्या है हल यहाँ AP एक चिमनी है CD प्रेक्षक है और कोन ADE उन्नेयन कोन है इस इस्थिती में ADE एक क्रिभुज है जो E पर समकोन है और हमें चिमनी की उचाई ग्याद करनी है हमें ग्याद है AB बराबर AE जमा BE बराबर AE जमा 1.5 और DE बराबर CB बराबर 28.5 मीटर है AE ग्याद करने के लिए हम एक त्रीकोन मिती अनुपात चुनते हैं जिसमें AE और DE दोनों शामिल है आईए उन्नेयन कोन का टेंजेंट लें अब 10.45 डिक्री बराबर AE बटे DE अर्थाथ एक बराबर AE बटे 28.5 अता AE बराबर 28.5 होगा इसलिए चिमनी की उचाई AB बराबर 28.5 जमा 1.5 मीटर जोकी बराबर होगा 30 मीटर के उधारन तीन अब हम एक त्रीकोण मिती अनुपात के प्रयोग से घाटी की चाड़ाई ग्याद कर सकते हैं हम दो त्रीकोण मिती अनुपातों टेंजेंट या कॉंटेंजेंट में से एक का प्रयोग कर सकते हैं दोनों से हमें सही उत्तर प्राब्थ होगा आईए टेंजेंट का प्रयोग करें 10 चालिस डिग्री बराबर है 67 बटे एक्स के एक्स गुणा 10 चालिस डिग्री बराबर होगा 66 के अथा इससे हल करने पर हमें एक्स बराबर 87.5 मीटर प्राप्थ होगा अथा घाटी की चौड़ाई 87.5 मीटर है उदारन चार एक नदी के किनारे पर खड़ा एक व्यक्ति देखता है कि नदी के दूसरे किनारे परिस्थित एक व्रिक्ष का 99 चौण 60 डिग्री है जब वह किनारे से 40 मीटर दूर जाता है तो 99 चौण 30 डिग्री हो जाता है पेड की उचाई और नदी की चौड़ाई ग्यात कीजिए हल मान लिजिए कि व्रिक्ष की उचाई Y है और नदी की चौड़ाई X है CD बराबर 40 मीटर है त्रिभुज ABD में 10, 30 डिगरी बराबर AB बटे BT है जो की हल करने पर हमें प्राप्त होगा X जमा 40 बराबर Y 3 का वर्कमोल जिसे हम समी करण 1 कहेंगे अब त्रिभुज ABC में 10, 60 डिगरी बराबर AB बटे BC जो की हल करने पर हमें प्राप्त होगा Y पराबर X 3 का वर्कमोल जिसे हम समी करण 2 कहेंगे समी करण 2 से 1 में y कमान रखने पर हमें प्राप्त होगा x बराबर 20 मीटर और y बराबर 20 तीन का वर्गमोल अताह विरिक्ष की उचाई बराबर होगी 20 वर्गमोल 3 मीटर के और नदी की चौडाई बराबर होगी 20 मीटर के उदारण एक बहु मंजिला इमारत के शीर्ष से एक 8 मीटर उची इमारत की शीर्ष और पाद पर बनने वाला अवनवन कोण क्रमशा 30 डिग्री और 45 डिग्री है बहु मंजिला इमारत की उचाई और दोनों इमारतों के बीच की दूरी बताईए हल यहां PC बहु मंजिला इमारत को व्यक्त करता है और AB 8 मीटर लंभी इमारत को हम बहु मंजिला इमारत की उचाई यानि PC और दोनों इमारतों के बीच की दूरी यानि AC ग्याद करना चाहते हैं इस आकरिती को ध्यान से देखे ध्यान दीजिए कि PB रेखाओं PQ और BD को तरिया काटती है अता कोण QPB और कोण PBD एकांतर कोण है इसलिए बराबर है अता कोण PBD बराबर 30 डिगरी इसी प्रकार कोण PAC बराबर 45 डिगरी होगा सम कोण त्रिभुच PBD में हमारे पास है PD बटे BD बराबर 10 तीस डिगरी अता हल करने पर हमें BD बराबर PD वर्गमूल तीन प्राप्त होगा सम कोण त्रिभुच PAC में हमारे पास है PC बटे AC बराबर 10 पैतालिस डिगरी बराबर एक जोकि PC बराबर AC तथा PC बराबर PD जमा DC इसलिए PD जमा DC बराबर AC जोकि AC बराबर BD और DC बराबर AB बराबर 8 मीटर हमें PD जमा 8 बराबर BD बराबर PD वर्गमूल तीन प्राप्त होता है इससे हमें यह प्राप्त होता है अता बहु मनजिला इमारत की उचाई 4 गुणा 3 जमा 3 मीटर है और दोनों इमारतों के बीच की दूरी भी 4 तीन जमा 3 मीटर है क्या आप चानते हैं? सर्वेक्षन करता त्रीकोन मिती का प्रयोग सदियों से करते रहे हैं 19. सदी का ऐसा ही एक व्रिहत सर्वेक्षन महान त्रीकोन मिती सर्वेक्षन आजादी से पहले किया गया था जिसके लिए अब तक सबसे बड़े थियोट लाइट्स बनाए गए 1852 में सर्वेक्षन के दौरान दुनिया के सबसे उंचे परवत की खोज हुई थी करीब 160 किलोमीटर की दूरी से इस शिखर का 6 विभिन स्टेशनों से प्रेक्षन किया गया था 1856 में इस शिखर का नाम सर जौर्ज एवरेस्ट के नाम पर रखा गया जिन्होंने सबसे पहले विशाल थियोट लाइट का प्रेयोग किया और जिन्हें इस काम के लिए नियुक्त किया गया था या एक थियोट लाइट है एक सर विक्षन यंत्र जो की त्रीकोण मिती के सिध्धानतों पर निर्भर है इसका उप्योग एक घूमती हुई दुर्बीन के साथ कोणों को मापने के लिए होता है थियोट लाइट अभी भी भरतिये सर्वेक्षन संग्राले देरदून में रखा हुआ है सारांच आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं प्रेक्षक की आँख और प्रेक्षक द्वारा देखी जा रही वस्तू के बीच बनने वाली रेखा को द्रिश्टी रेखा कहते हैं जब कोई वस्तू क्षेपी जिस्तर से उपर हो यानि जब हमें वस्तू को देखने के लिए अपना सिर उठाना पड़े तो क्षेपी जिस्तर और द्रिश्टी रेखा के बीच बने कोण को उन्नयन कोण कहते हैं जब कोई वस्तू क्षेपी जिस्तर से नीचे हो यानि जब हमें वस्तू को देखने के लिए अपना सिर जुकाना पड़े तो क्षेपी जिस्तर और द्रिश्टी रेखा के बीच बने कोण को अवनमन कोण कहते हैं दो विभिन वस्तू के बीच की दूरी उंचाई या लंबाई को त्रीकोण मिती अनुपातों की साहता से मापा जा सकता है क्षेचर को तो क्षेब को विभिन दूरी का नहीं है